तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पर क्या बोला, चलिए देखते हैं। When a twelve volt battery is connected, एक ट्वेल्व वोल्ट है तो बैटरी कनेक्टेड है रेसिस्टर से, ठीक है। There is a current two point five milli ampere in the circuit, और कितना करंट ड्रॉ करता है, two point five milli ampere, ठीक है, सर्किट में। The value of resistance of the resistor, resistance find करना कितना वैल्यू इसका होगा, ठीक है, रेसिस्टेंस का। तो चलिए आर फाइंड करते हैं। तो मेरे को भी दिया गया, ठीक है, भी कितना है बारह वोल्ट, और करेंट मेरे को है दिया हुआ two point five milli ampere, ठीक है। तो मिली एम्पियर को पहले एम्पियर में चेंज करेंगे, तो इसके लिए हम थाउजेंड से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे वन थाउजेंड से, तो ओके। तो कितना हो जाएगा यहाँ पर जीरो पॉइंट, ये जीरो है तो पॉइंट हट के नीचे एक और आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा zero point zero zero two five, ठीक है, इतना एम्पियर हो जाएगा जब इसको डिवाइड कीजिएगा तो zero point zero zero two five ampere current होगा। तो चलिए अब रेसिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो आर इक्वल टू क्या होता है हम जानते हैं आप लोग, we upon आई होता है आर इक्वल टू। We मेरे को कितना दिया हुआ है, बारह दिया गया है, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे कितना से, zero point zero zero two five से, ठीक है, इतना से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सो एम्पियर में निकाल दिया इस करंट को, ठीक है। तो एम्पियर में ही लेंगे जब रेसिस्टेंस निकालेंगे तो तो zero point zero zero two five ये आपको याद रखना है। चलिए रेसिस्टेंस निकालते हैं। तो आर इक्वल टू कितना आता है, we by आई होता है। वी मेरा था बारह, डिवाइड कितना करंट निकालते हैं हम एम्पियर में, zero point zero zero two five, ठीक है। चलिए इसको पॉइंट के नीचे से हटा करके ऊपर कितने जीरो बैठेंगे, चार जीरो दो दो चार, ठीक है। चलिए अब काटते हैं पच्चीस से, पच्चीस से जब इसको काटेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस चौका सौ और पच्चीस अठे दो सौ, ठीक है, और डबल जीरो, यानी फोर्टी एट हंड्रेड क्या यहाँ हुआ ओम, रेसिस्टेंस ओम में रहता है, तो फोर्टी एट हंड्रेड ओम आया, ठीक है। तो देखिए फोर्टी एट हंड्रेड ओम को और कैसे लिख सकते हैं, फोर पॉइंट एट के ओम लिख सकते हैं, फोर पॉइंट एट के ओम, के मतलब हज़ार होता है, ठीक है, तो चार हज़ार आठ सौ ohm, four point eight के ओम। तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा सही, तो ऑप्शन नंबर टू सही है, फोर पॉइंट के ओम, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। A rectangular coil of a copper wire, एक कॉइल है रेक्टेंगुलर टाइप के, ठीक है, ऐसे कॉपर वायर है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा जाता है, rotate in a magnetic field, इधर मैग्नेटिक फील्ड है, मान लेते हैं बीच में मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, इधर मैग्नेटिक फील्ड है और इसके बीच में ये कौन सा वायर है, कॉपर वायर रखा गया है। The direction of the induced current change once each, तो जब यहाँ पर देखिए इसके अंदर रखा गया है और इसको रोटेट करेंगे कॉइल को तो इसके अंदर करंट आएगा, ठीक है, कॉपर वायर के अंदर। तो कॉपर वायर के अंदर से इधर से भी करंट जाएगा, फिर इधर से भी, तो कितना रोटेट करेगा, मतलब कितना रोटेट करेंगे क्या तो जो करंट का जो डायरेक्शन है वो चेंज होगा, वो आपको बताना है। तो हाफ रिवोल्यूशन में जब आधा घूम जाएगा कॉइल तो इधर आ जाएगा करंट और इधर, और फिर आधा और घूमेगा तो चेंज हो जाएगा डायरेक्शन करंट का, ठीक है, यही पूछ रहा था। तो हाफ रिवॉल्यूशन में है सो करंट का डायरेक्शन चेंज हो जाता है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। A device that reverse the direction of flow of current through a circuit is called. देखिए वैसा डिवाइस का नाम बताना है जो करंट को ऐसो करंट का जो डायरेक्शन है उसको ऐसो चेंज करता है। तो वो कौन करता है करंट का डायरेक्शन चेंज? मोटर में आप देखे होंगे कम्यूटेटर रहता है, वो ऐसो चेंज करता है डायरेक्शन करंट का। चलिए ट्वेंटी थ्री देखते हैं अब। Unit of measurement of magnetic induction is called. Magnetic induction का यूनिट क्या होगा मेजर करने के लिए? तो इसका गॉस होगा, ठीक है। अगर यहाँ टेस्ला दिया रहता तो टेस्ला इसका आंसर होता, लेकिन गॉस होगा। टेस्ला है सो मीटर वाला में होता है, लेकिन सी जी एस यूनिट है सो गॉस ही होता है, ठीक है। तो इसका आंसर गॉस हो जाएगा। ट्वेंटी फोर देखते हैं। ट्वेंटी फोर में क्या क्या करना है, मिलान कीजिए, निम्नलिखित का मिलान करें। तो विद्युत बल का क्या होता है एस I unit, Newton, आपको पता है बल का, ठीक है। आवेश यानी चार्ज का क्या होता है, कूलाम होता है। इसके बाद देखिए इलेक्ट्रिक कैपेसिटी का क्या होता है, फेराडे होता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का क्या होता है, दो आवेशों पिंडों के बीच वोल्ट, ठीक है, वोल्ट होता है इसका एस I unit. तो देखिए कैसे कैसे मिलान हुआ है। पहला का सेकेंड, पहला का सेकेंड, थर्ड में देखिए थर्ड में सब सही है, पहला का सेकेंड दिया गया है, ठीक है, दूसरा का चौथा है और तीसरा का पहला है और चौथा का तीसरा है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड एकदम सही है, तो ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। इस तरह से आपको मिलान करना था।
ठीक है। और ट्वेंटी फाइव का आंसर है, आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से क्वेश्चन को, इसका आंसर आंसर होगा इनटू the page, ठीक है। बहुत ही आसान है, थोड़ा सा समझ लीजिएगा इसको, बहुत ही लंबा थोड़ा सा हो जाएगा लेकिन इसीलिए आप वीडियो लंबा नहीं करना चाहते हैं। The unit of magnetic field strength is, जो यूनिट होता है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ का वो क्या होता है, यह पूछ रहा है आपसे। तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा metre, sorry ampere per metre होता है, एम्पियर पर मीटर ट्वेंटी सिक्स का। लेकिन किसी में ऑप्शन नहीं दिया गया है एम्पियर पर मीटर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ this, ठीक है। अगर कहीं दिया रहता तो ये मार देंगे मार देंगे, ठीक है, एम्पियर पर मीटर अगर दिया है तब, अगर नहीं दिया है तो नन ऑफ this मारेंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ का एस I unit होता है एम्पियर पर मीटर, ठीक है। ट्वेंटी सेवन देखते हैं question, which of the following correctly describe the magnetic field near a long strength wire carrying current carrying conductor. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पर, विच तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पर, which of the following correctly describe the magnetic field near a long strength wire carrying conduct carrying current. देखिए एक इस तरह से वायर है, ठीक है, ये वायर है, ए और बी मान लेते हैं एक वायर है, ठीक है, इस तरह से वायर है। तो इसके जो अगल बगल जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो कैसा बनेगा वो पूछ रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा बनता है स्ट्रेट वायर के नज़दीक, तो गोला बनता है इस तरह से, ठीक है, इस तरह से बनता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर देखिए क्या बोल रहा है, the field consisting of concentric circle centred on the wire, मतलब वायर है तो सेंटर में रहता है और गोले गोले क्या रहता है, मैग्नेटिक फील्ड रहता है। तो ऑप्शन फोर सही हो जाएगा, और सब ऐसे गलत है, आप पढ़ सकते हैं। ट्वेंटी एट देखते हैं अब, the rule to determine the direction of current induced in a coil due to its rotation in a magnetic field. देखिए यहाँ पर दो मैग्नेट है, यहाँ भी दो मैग्नेट है, एक और मैग्नेट है, तो दो मैग्नेट हो गया। अब बीच में जब हम कॉइल को है सो मूव करते हैं, ठीक है, मूव करते हैं किसी माध्यम से नीचे ऊपर, तो इसमें करेंट होता है, ठीक है, करेंट पैदा होता है। तो करेंट का जो डायरेक्शन नापते हैं, मतलब पता करते हैं, वो कौन से रूल से पता करते हैं, ये आपको बताना है। तो वो कौन सा रूल लगता है, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ठीक है। तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से तो हम पता करते हैं करेंट का डायरेक्शन। ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फिनोमिना है वो इसी से पता किया जाता है, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी नाइन देखते हैं, A coil of insulated copper wire is connected to a galvanometer. देखिए एक कॉपर वायर है जो इंसुलेटेड है, यानी उसके ऊपर कवर नहीं है, ठीक है, इंसुलेट किया गया है। कनेक्टेड टू अ गैल्वेनोमीटर, यानी एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट किया गया है, ठीक है। यहाँ गैल्वेनोमीटर मान लेते हैं कि इस तरह से है। What will happen if a bar magnet is held stationary inside the coil. यानी देखिए जब हम ऐसे स्टेशनरी यानी क्या रखते हैं, क्या होगा यदि कोई बार मैग्नेट को आ, अंदर रखते हैं, स्थिर रखा जाता है, तो क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पर। A insulated wire copper wire है, ठीक है, एक इंसुलेटेड कॉपर वायर है, यानी उसके ऊपर कवर नहीं है, ठीक है। Is connected to a galvanometer, एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट है, ठीक है। चलिए इसको गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करते हैं, जी है, ठीक है, इस तरह से गैल्वेनोमीटर से एक कनेक्ट है कॉपर वायर, ठीक है। गैल्वेनोमीटर से क्या करता है, करेंट को नापता है कि कितना करेंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ क्या बोल रहा है, इस तरह से कनेक्ट करना है। What will happen if a bar magnet is stationary held inside the coil. जब एक बार मैग्नेट को देखिए, जब एक बार मैग्नेट को यहाँ पर अंदर रख देते हैं इस कॉइल के अंदर, तो क्या होगा, मतलब गैल्वेनोमीटर में क्या चेंजिंग आएगा, ये पूछ रहा है। तो देखिए जब इसको स्थिर रखेंगे तो इसमें तो करेंट नहीं आएगा भाई। करेंट कब आता है, जब मैग्नेट को ऐसे इधर उधर हिलाते हैं तब करेंट आता है, ठीक है, कॉइल में। लेकिन ये स्थिर रखा जा रहा है, स्टेशनरी रखना है इनसाइड अंदर, ठीक है। तो जब स्थिर रहेगा तो क्या होगा यहाँ पर गैल्वेनोमीटर में कुछ चेंजिंग नहीं होगा, क्योंकि करेंट प्रोड्यूस होता है तभी ना बताएगा गैल्वेनोमीटर कि कितना करेंट फ्लो हो रहा है। तो कुछ नहीं होगा, डिफ्लेक्शन नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा, no deflection in the needle will be observed, ठीक है। तो कोई डिफ्लेक्शन ऑब्जर्व नहीं किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी था, अच्छे से पूछा गया था, अच्छा क्वेश्चन था थोड़ा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं हम। एन इलेक्ट्रिक सेल और बैटरी is use to, जो इलेक्ट्रिक सेल होता है या बैटरी होता है वो किस क्या के लिए यूज होता है, ये आपको बताना है। तो maintain a potential difference between two points of a conductor, मतलब दो पॉइंट के बीच में है सो ये क्या करता है, मेंटेन करता है एक तरह से, ठीक है। मतलब हमेशा फ्लो ऑफ करेंट को मेंटेन करने के लिए क्या यूज किया जाता है, बैटरी या सेल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड सही हो जाएगा, maintain a potential difference between two points of a conductor. Question number thirty one देखते हैं। In a conductor free electron, एक कंडक्टर है, देखिए ये कंडक्टर है मान लीजिए, ठीक है, जो इसमें सब इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है, आपको पता ही इलेक्ट्रॉन ही फ्लो होता है। तो क्या होता है इसमें, move toward the region of lower potential, move toward the region of higher potential, move toward the region of equal potential, do not move at all. तो इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो करता है, Move towards the region of lower potential, ठीक है, लोअर पोटेंशियल की तरफ है सो मूव करता है। देखिए मान लीजिए इधर हायर है तो किधर की ओर मूव करेगा, लोअर की तरफ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, इन अ कंडक्टर, एक कंडक्टर है उसमें से फ्री इलेक्ट्रॉन क्या होता है, फ्लो होता है। तो वो कैसे फ्लो होता है वो आपको बताना है। तो देखिए कोई भी अगर कंडक्टर मान लीजिए ये है, ठीक है, इसमें एक बैटरी लगा देते हैं इस तरह से, ठीक है, बैटरी है मान लीजिए, थोड़ा बैटरी का डायरेक्शन गलत बताया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहा है यहाँ पर, in a conductor free electron, जो इलेक्ट्रॉन है कंडक्टर में कैसे फ्लो करता है वो आपको बताना है, ठीक है। तो मान लीजिए ये एक मेरा कंडक्टर है, ठीक है, कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहा है यहाँ पर, in a conductor free electron, free free electron है सो कंडक्टर में कैसे फ्लो होता है आपको बताना है। तो ये मान लेते कंडक्टर है मेरा, ठीक है, इस तरह से इधर पॉजिटिव हो गया, निगेटिव पॉजिटिव, ठीक है, निगेटिव, इस तरह से मेरा एक सर्किट टाइप के बन गया, ठीक है। इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव है। तो करेंट कैसे फ्लो होता है, पॉजिटिव से निगेटिव है सो फ्लो होता है, ठीक है, पॉजिटिव से निगेटिव फ्लो होता है। लेकिन यहाँ पे क्या बोला, इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो होगा, ये तो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, अपोजिट डायरेक्शन फ्लो होता है, निगेटिव टू पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन हमेशा अपोजिट डायरेक्शन फ्लो होता है। तो देखिए पॉजिटिव क्या है, हायर पोटेंशियल है, इधर पॉजिटिव क्या है, हायर है, और इधर लोअर है। तो हायर से लोअर है तो करेंट फ्लो हो रहा है, लेकिन इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो हो रहा है, लोअर टू हायर। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर, move toward the region of higher potential, यानी लोअर से हायर की ओर जा रहा है। तो किसकी ओर जा रहा है, हायर की ओर। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड सही हो जाएगा, move toward the region of higher potential. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं आप। थर्टी टू क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, the jet plane engine works on the principle of, जो जेट इंजन प्लेन होते हैं वो कौन से प्रिंसिपल पर कार्य करते हैं, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या बोल रहा है, the jet plane angle sorry the तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या बोल रहा है, the jet plane engine works on the principle of, जो जेट प्लेन इंजन होता है यानी जो फाइटर प्लेन होता है वो कौन सा प्रिंसिपल पर काम करता है। तो ये कौन सा प्रिंसिपल पर काम करता है, एंगुलर मोमेंटम पर।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के यहाँ पर क्या बोल रहा है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू बोल रहा है the jet plane engine works on the principle of. जो जेट प्लेन इंजन होते हैं वो कौन से प्रिंसिपल पर काम करते हैं? तो ये लीनियर मोमेंटम पर का, काम करते हैं, ठीक है, लीनियर मोमेंटम पर। पीछे से ऐसो फोर्स लगाते हैं, लीनियर मतलब से एक सीधा फोर्स लगाते हैं, जिसके चलते ऐसो ये बहुत आसानी से उड़ पाता है जेट इंजन प्लेन, ठीक है। तो यही है, सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा थर्टी टू का। थर्टी थ्री में क्या बोल रहा है, a cork bottle full of water when frozen will break because. तो यहाँ पर एक मान लेते हैं एक बॉटल है, ठीक है, ये एक बॉटल है एक तरह से, ठीक है। इसके अंदर क्या भरा गया है, पानी भरा गया है, इसके अंदर बहुत सारा पानी भरा गया है और इस पानी का पूरा ऐसा फुल है यहाँ तक, ठीक है। जब इसको ऐसा क्या करते हैं हम, पानी को पानी को जब हम इसको बर्फ़ बनाते हैं, फ्रिज में रख देते हैं, इसको बर्फ़ बन जाता है। तो जब पूरा बर्फ़ बनता है तो ये ऐसा बोतल फट जाता है। तो क्यों फटता है ये पूछ रहा है। तो देखिए पानी जो होता है, पानी उसका डेंसिटी क्या होता है, पानी और ये मान लीजिए वाटर है, ठीक है, वाटर है, अभी आइस है। जो पानी का जो डेंसिटी होता है, पानी का डेंसिटी क्या होता है, ज़्यादा होता है, ज़्यादा होता है पानी का डेंसिटी, और बर्फ़ का डेंसिटी कम होता है, ठीक है। तो देखिए डेंसिटी जिसका ज़्यादा होता है उसका क्वांटिटी कम होगा, यानी कम मात्रा में ऐसो ज़्यादा मतलब डेंसिटी ले लेगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री यहाँ पर क्या बोल रहा है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री बोल रहा है a corked bottle full of water when frozen will break because. एक बोतल मान लेते हैं, ठीक है, बंद बोतल है, ठीक है, अब उसमें पूरा पानी भरा हुआ है, इस तरह से एक बोतल है, उसमें पूरा ऐसा पानी भरा हुआ है। जब इसको फ्रिज में रखते हैं और पूरा ठंडा करते हैं, मतलब पूरा बर्फ़ जमा देते हैं, तो ये बोतल तो फट जाता है, क्यों, ये आपसे पूछ रहा है। तो देखिए पानी का जो डेंसिटी होता है वो ज़्यादा होता है, और लेकिन जो बर्फ़ होता है, आइस होता है, उसका डेंसिटी है सो कम होता है, ठीक है। तो डेंसिटी कम होने के चलते है सो इसमें ज़्यादा सो बर्फ़ भर जाता है, जिसके चलते है सो बॉटल फट जाता है और बाहर निकल जाता है पानी, ठीक है, बर्फ़ के रूप में। तो डेंसिटी कम होने के चलते आइस का इसमें क्या होता है, डेंसिटी कम है तो बाहर बर्फ़ निकल जाता है, इसके चलते है सो फट जाता है बॉटल और बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो थर्टी थ्री का कौन ऑप्शन सही हो जाएगा, the volume of water तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री यहाँ पे क्या बोल रहा है, a corked bottle full of water when frozen will break because. मान लीजिए यह एक बोतल है, ठीक है, इसके अंदर पानी है बहुत सारा, पूरा फुल किया हुआ है, पूरा बंद बोतल, ठीक है, इस तरह से बंद है बोतल। लेकिन जब इसको हम फ्रीज करते हैं यानी पूरा ठंडा करते हैं, बर्फ़ बना देते हैं, तो ये बोतल फट जाता है। क्यों, ये पूछ रहा है क्यों फटता है। तो इसमें देखिए क्या होता है सब, मान लीजिए मेरे पास इतना सारा पानी, थोड़ा सा इतना सा पानी है और ये कप में रखते हैं, ठीक है, कप में रखते हैं, लेकिन जब हम इसको फ्रीज करेंगे तो ये जो बर्फ़ है, जब ये बर्फ़ बनेगा पानी, तो जो पानी है वो ऐसे बाहर आने लगेगा, यानी बर्फ़ है सो बाहर आने लगेगा। क्योंकि देखिए क्या होता है यहाँ पर से, जैसे जैसे है सो पानी को फ्रीज करते हैं यानी ठंडा करते हैं, जो जिस उसका वॉल्यूम है सो बढ़ने लगता है, यानी उसका है सो क्या बोलते हैं इसको, डेंसिटी घटने लगता है, तो वॉल्यूम बढ़ेगा ही, डेंसिटी घटता है तो वॉल्यूम बढ़ता है। तो बर्फ़ का डेंसिटी कम होता है और पानी का डेंसिटी ज़्यादा होता है, इसके चलते है तो बर्फ़ बढ़ने लगता है, वॉल्यूम उसका बढ़ने लगता है। तो ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा, the volume of water increases on freezing, यानी ठंडा करने पर वॉल्यूम है सो बढ़ने लगता है। चलिए थर्टी फोर देखते हैं, which mirror used as a rear view mirror in vehicles. जो गाड़ी होता है, साइड मिरर होता है, उसमें ऐसा कौन सा मिरर यूज किया जाता है, तो कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स मिरर यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा सही है, फोर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ऐसे वो जो कॉन्वेक्स मिरर होता है वो ऐसा बहुत सारा एरिया को ऐसा <clears throat> छोटा ही में ही दिखा देता है, ठीक है, इसीलिए कॉन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है। चलिए थर्टी फाइव देखते हैं क्या बोल रहा है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में क्या बोल रहा है, देखिए एक है सो मैग्नेट दिया गया है, ठीक है, इस तरह से, और इसका नॉर्थ पोल इधर है और साउथ पोल इधर है, ठीक है। एक्सीडेंटली किसी कारणवश है सो ये बीच से टूट जाता है, ठीक है, बीच से टूट जाता है। तो इसका नॉर्थ पोल क्या होगा और साउथ पोल क्या होगा वो आपको बताना है। तो ये जो होगा, ए क्या होगा नॉर्थ पोल, और बी क्या हो जाएगा साउथ पोल, ठीक है, ए नॉर्थ और बी साउथ पोल। और सी में क्या होगा इसी तरह से, सी है नॉर्थ पोल हो जाएगा और डी है सो साउथ पोल हो जाएगा। तो कौन कौन नॉर्थ होगा, ए और सी क्या हो जाएगा नॉर्थ पोल, ठीक है, तो ए और सी नॉर्थ पोल हो जाएगा और बी और डी साउथ पोल हो जाएगा। तो ये ऑप्शन ऐसा कौन में है, ए और सी नॉर्थ पोल और बी और डी साउथ पोल, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड सही हो जाएगा। चलिए ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। थर्टी सिक्स में क्या बोल रहा है, Coulomb force is a, Coulomb force ऐसे क्या है, तो कुलाम मतलब क्या होता है, कुलाम मतलब एक तरह से चार्ज होता है, क्योंकि चार्ज का ही ऐसा यूनिट होता है कुलाम। तो चार्ज कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, ठीक है।
जब देखिए जब पॉजिटिव पॉजिटिव दो को चार्ज होता है तो क्या होता है, इसमें रिपल्सिव होता है, यानी एक दूसरे से हटता है, और निगेटिव निगेटिव भी रहता है तभी रिपल्सिव होती है, ठीक है। लेकिन जब दो चार्ज अपोजिट चार्ज से एक एक साथ आते हैं तो क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। तो पॉजिटिव और निगेटिव एक साथ आते हैं तो अट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोनों हो रहा है, तो कैसा फोर्स ये है, दोनों फोर्स है, आइदर अट्रैक्टिव और रिपल्सिव। वो डिपेंड करता है कि वो कौन सा ले रहा है, पॉजिटिव निगेटिव ले रहा है कि पॉजिटिव पॉजिटिव ले रहा है कि निगेटिव निगेटिव ले रहा है, ठीक है, इस पर डिपेंड करता है। तो ये क्या हो जाएगा, आइदर अट्रैक्टिव और रिपल्सिव दोनों है, ठीक है। थर्टी सेवन क्या बोल रहा है यहाँ पर, थर्टी सेवन क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, when a potential difference is ten volt and amount of current is पाँच पाँच एम्पियर then the resistance. सबसे आसान क्वेश्चन है, पता है आपको। क्या यहाँ फाइंड करना है, रेसिस्टेंस। तो आर इक्वल टू क्या आता है, we by I. We मेरे को दस दिया है और ये पाँच, पाँच बाई दस दो, दो ओम आया, तो दो ओम किस में है, फोर वाला सही हो जाएगा। चलिए थर्टी एट देखते हैं, the resistance of a super conductor at critical temperature is. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या बोल रहा है यहाँ पर, the resistance of a super conductor at critical temperature is. देखिए एक सुपर कंडक्टर है मतलब गोल्ड का कुछ वायर होगा, ठीक है, तो उसमें रेसिस्टेंस कितना होगा, जब टेम्परेचर ऐसे बहुत ज़्यादा है तो इसका रेसिस्टेंस कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। चलिए थर्टी नाइन देखते हैं, in a parallel combination of several resistance which one is following is unchanged for each resistance. देखिए एक पैरेलल कॉम्बिनेशन है, इस तरह से पैरेलल कॉम्बिनेशन है सो बनाया गया है, ठीक है, इस तरह से पैरेलल कनेक्टिंग किया गया है, ठीक है। नीचे बैक करते हैं, इस तरह से पैरेलल एक कनेक्शन किया गया है, ठीक है। आ, तो इसमें क्या सेम रहता है, जब देखिए करंट फ्लो होता है तो इसमें क्या सेम रहता है, देखिए करंट है तो इधर उधर हो जाता है, इसके लिए अलग I one हो जाएगा, आई टू हो जाएगा, इसमें I three हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो वोल्टेज होता है वो है तो सेम रहता है। तो यहाँ जो पोटेंशियल वोल्टेज को क्या बोलते हैं, और पोटेंशियल डिफरेंस, तो पोटेंशियल डिफरेंस अनचेंज होता है, यानी सेम रहता है हमेशा, ठीक है, पैरेलल में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा थर्टी नाइन का। फोर्टी क्या बोल रहा है, which of the following is a helps in conversion of low voltage A C into high voltage A C. यानी वोल्टेज बढ़ाने के लिए कौन सा यूज किया जाता है डिवाइस, ऐसा पूछ रहा है, ठीक है। और वो अभी क्या करना है, लो वोल्टेज ए सी को हाई में करना है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है लो वोल्टेज से हाई वोल्टेज में करने के लिए। लेकिन दो प्रकार के ट्रांसफार्मर होते हैं, एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर होते हैं, एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होते हैं। तो हमको बढ़ाना है, यानी कम से लो से वोल्टेज से हाई करना है, तो इस स्टेप अप का यूज करेंगे, यानी बढ़ाना है तो अप का यूज करेंगे स्टेप अप ट्रांसफार्मर का। अगर यहाँ पर क्वेश्चन रहता कि हाई वोल्टेज से लो करना है तब स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर लो से हाई करना है तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर का यूज करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का थर्ड सही हो जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा हमारा क्वेश्चन समाप्त होता है, चालीसों क्वेश्चन, ठीक है, फिजिक्स का। I hope आपको यह सब क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। कोई भी कन्फ्यूजन, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके हमें बताइए, सबका कमेंट का जवाब हम देते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, जय हिंद, वंदे मातरम। और अगर हमारे इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you very much.